Hello everyone, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सभी अच्छे होंगे। आज आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लाई हूँ जो डेली लाइफ में आपके काम को आसान कर देगी। वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के न्यू new tips लेकर आती रहती हूँ। तो आज इस वीडियो में बताएँगे कि पानी के अंदर हरी मिर्च डालना क्यों ज़रूरी है। तो फिर देर न करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला जो मेरा टिप है वो है इस तरह के नींबू को लेकर। जब भी हम नींबू का यूज़ करते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, हम पूरा एक नींबू का यूज़ कर लेते हैं, लेकिन कभी-कभी आधा नींबू का यूज़ करते हैं तो आधा नींबू जो है हम फ्रिज में रख देते हैं। तो जब आधा नींबू हम फ्रिज में रखने के बाद इसको हम यूज़ करते हैं तो इसमें थोड़ी सी कड़वाहट आने लग जाती है। तो इसको आप फ्रिज में ऐसे मत रखें। तो आपको करना क्या है, फ्रिज के अंदर अगर नींबू को रखना है तो थोड़ा सा आप इस तरह से फॉइल पेपर हो उसको कट कर लें और फॉइल पेपर में इस तरह से कट करने के बाद आधे नींबू को आप इस तरह से फॉइल पेपर में पैक कर दें। और इससे क्या होगा कि जब आप फॉइल पेपर में इस तरह से नींबू को पैक करके फ्रिज में रख देंगे तो देखेंगे एक या दो दिन के बाद जब नींबू यूज़ करेंगे तो इसमें बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं आएगी। तो ये बहुत ही बढ़िया टिप है, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो ये देखिए इस तरह से आप फ्रिज के अंदर नींबू, आधे नींबू को कट करके रख सकते हैं। तो नेक्स्ट वाला टिप जो मेरा है वो है इस तरह की हींग की डिब्बी को लेकर। जब भी हम मार्केट से इस तरह की हींग की डिब्बी लेकर आते हैं तो इसके ऊपर जो इस तरह की प्लास्टिक की पेपर लगा होता है उसे हम हटा देते हैं और फिर जब हम हींग की डब्बी यूज़ करते हैं तो इसका ढक्कन हम इस तरह से लगा देते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि जल्दबाजी में जब यह ढक्कन है खुला रह जाता है, हल्का थोड़ा सा भी खुला रह जाता है, तो जो जितनी भी हींग की खुशबू है वो सारी धीरे धीरे इसमें ख़त्म हो जाती है। तो इसके लिए आप क्या करें, एक ले लें फॉइल पेपर और फॉइल पेपर को इसमें ही हींग की डिब्बी में इसमें ही आप लगा कर रखें और इस तरह से इसको एक पैक कर दें और इसमें ऊपर इस तरह से आप ढक्कन लगा दें। तो कभी-कभी क्या होगा, जल्दबाजी में भी आप, आपका ढक्कन जो है थोड़ा सा भी लूज़ भी रह जाएगा, या फिर बरसात के मौसम में भी क्या होता है कि हींग की जो है उसमें हल्की सी नमी आ जाती है, जिससे उसकी स्मेल कम हो जाती है, खुशबू कम हो जाती है। तो इस तरह से आप हटा लें और फिर वापस से जब यूज़ कर ले हींग तो वापस से इस तरह से डिब्बी में पैक कर दें। तो फॉइल पेपर लगाने का ये फ़ायदा होगा कि हींग की जितनी भी खुशबू है वो इस डिब्बे में ही रहेगी और, और दाल में भी हींग की खुशबू बनी रहेगी। तो नेक्स्ट जो टिप है वो है, जब हम रोटियां बनाते हैं तो तवा होता है, रोटियां बनाने के बाद गर्म ही रहता है, तो उस गर्म तवे में आप कस्तूरी मेथी को हल्का सा गर्म कर सकते हैं। इससे दो फ़ायदे होंगे, एक तो कस्तूरी मेथी है ख़राब नहीं होगी नमी के कारण, और जो हल्की सी रोस्ट हो जाएगी वो तो आपकी सब्जियों में बिल्कुल इसका फ्लेवर है बहुत ज़्यादा रोस्ट होने के बाद बढ़ जाएगा फ्लेवर। तो आई होप आपको ये वाला टिप भी मेरा पसंद आया होगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट जो मेरा टिप है वो है गैस की क्लीनिंग को लेकर। गैस की इतना ज़्यादा चिकनाई वाला हो जाता है कि हम उसको रोज़ रोज़ तो अच्छी तरह से क्लीन नहीं कर सकते हैं, लेकिन पंद्रह दिन में या फिर महीने में एक बार आप अच्छी तरह से इसको क्लीन कर सकते हैं, जिससे गैस में जितनी भी चिकनाई है सारी दूर हो जाएगी। आपको ले लेना है बेकिंग सोडा, एक स्पून बेकिंग सोडा ले लेना है और नींबू ले लेना है। तो मैंने नींबू का छिलका लिया है और इन दोनों को अच्छी तरह से हमें गैस के ऊपर रब कर लेना है और पाँच मिनट ही सिर्फ हमें रब करना है। इसके बाद आप खुद ही देखेंगे कि जो जितनी भी चिकनाई है गैस की वो सारी इसमें बेकिंग सोडा में अच्छी तरह से अब्सॉर्ब हो जाएगी और जो कलर है बेकिंग सोडा का बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो बेकिंग सोडा जो होता है वो बहुत ही बढ़िया क्लीनिंग का काम करता है। तो इससे जो होता है दो फ़ायदे हो जाएंगे, एक तो आपका गैस है बिल्कुल अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगा और चिकनाई बिल्कुल भी नहीं रहेगी, और दूसरी बात आपका जो जितने भी गैस के अंदर जो जितनी भी गंदगी है वो भी सारी दूर हो जाएगी। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने रब कर लिया है और कितना पीला हो गया है। जो चिक चिकनाई के कारण जो हमारा गैस इतना गंदा हो जाता है, तो इस तरह से पंद्रह दिन में और या फिर एक महीने में एक बार अगर इसको क्लीन कर ले तो बिल्कुल आपका गैस न्यू जैसे ही लगेगा। तो सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है, बेकिंग सोडा और नींबू से। इस तरह से रब करते हुए देखिए पूरा गैस मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। इसके बाद अगर चाहे तो आप पानी से अच्छी तरह से गैस को वॉश कर सकते हैं। तो पानी से वॉश करने से आपका गैस है बिल्कुल एकदम से क्लीन हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से आपको रब करते हुए सिर्फ पाँच या दस मिनट ही रब करने हैं और गैस के जो बटन हैं वो भी अच्छी तरह से इसको रब कर लेने हैं। गैस के बटन में भी अच्छी तरह से चिकनाई लग जाती है तो वो भी इससे अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगी। और ले लेना है गीला कपड़ा और गीले कपड़े से मैंने इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है और इसके बाद सूखे कपड़े से भी इसको एक बार से क्लीन कर लेना है। तो आप खुद ही देख सकते हैं कि गैस जो है हमारा जितना चिकना हो गया था बिल्कुल भी चिकनाई इसमें नहीं रही है, तो अब बिल्कुल न्यू जैसे हो गया है। तो पाँच या दस मिनट में आप एक महीने में एक बार आप इस tips को ज़रूर ट्राई करें। तो I hope आपको ये वाला टिप मेरा पसंद आया होगा। तो पानी में हरी मिर्च के इस्तेमाल से आपको क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं, तो आपको ले लेना है इस तरह से कांच का गिलास, गिलास कांच का ही होना चाहिए। तो आपको डाल देनी है दो हरी मिर्च और पूरी रात को इसको इस तरह से पानी में ही डिप रहने दें और सुबह आपको खाली पेट इसका पानी पी लेना है और आधे घंटे तक आपको बिल्कुल भी कुछ भी नहीं खाना है। तो ये देखिए पानी में हरी मिर्च के इस्तेमाल से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे होने वाले। हरी मिर्च जो होती है एक ऐसी चीज़ है जिसका इस्तेमाल हर घर में खाना बनाने के वक्त किया जाता है। तो खाना खाने वक्त के बाद जब हम हरी मिर्च का यूज़ करते हैं तो इसके बहुत ज़्यादा ही फ़ायदे हैं। हरी मिर्च जो होती है इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है, जो शरीर में रोगों को बचाता है और साथ ही साथ मोटापा कम करने के लिए भी ये सहायक है। तो इसमें बहुत सारा iron, potassium, copper, protein, vitamin A, B six और सी होता है। तो इस तरह से आप रात को ढक कर रख दें और ढक कर रखने के बाद पानी में से हरी मिर्च को निकाल दें और हरी मिर्च को निकालने के बाद इसका पानी आप पी लें। अगर आप चाहें तो हरी मिर्च को कट करके दो हिस्सों में कट करके भी इसमें डाल सकते हैं, इससे भी आपको ज़्यादा फ़ायदे होने वाला है। तो इस तरह से हरी मिर्च का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, इसका पानी पीने से भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। तो आई होप आपको ये वाला टिप भी मेरा पसंद आया होगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे ये सारे टिप पसंद आए होंगे। सबसे ज़्यादा आपको कौन सा टिप पसंद आया मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप्स के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.